हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं शुभम शुक्ला और आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel Shubham GS online classes में। देखिए, हम लोगों ने विधेयकों के प्रकार वाला हिस्सा देखा था, उसमें से मैंने साधारण विधेयक, धन विधेयक, वित्त विधेयक, तीनों विधेयक मैंने बता दिया था। चार टाइप बताया था मैंने विधेयकों के, चारों में से तीन टाइप के विधेयक बता दिए थे। एक संविधान संशोधन विधेयक बचा था, ठीक है, तो वो संविधान संशोधन विधेयक जो है वो हम आज के वीडियो में देखेंगे। वो चौथा नंबर टॉपिक, चौथा नंबर का विधेयक था, ठीक है, वो संविधान संशोधन विधेयक वो देखेंगे। उसके अलावा संयुक्त अधिवेशन देखेंगे। इसके अलावा हम लोग ने पूरा कैसे प्रोसेस होता है, विधेयक कैसे पारित होता है, वो पूरे चरण डिटेल में देख लिए थे, ठीक है। तो अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो वीडियो पहले जाके देख लीजिए, अच्छे से नोट करिए उसको, उसके बाद ये वाला वीडियो देखिए तो ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। एक विधेयक छूटा था संविधान संशोधन विधेयक वो, और एक संयुक्त अधिवेशन। आज के वीडियो में हम लोग ये दो टॉपिक कवर करेंगे, ठीक है। तो अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और इसके अलावा मैं देख रहा हूँ कि सेटअप जम अगर जम जाए तो कि क्वेश्चन जो है वो टॉपिक वाइज अपन सॉल्व करते चले। जैसे राष्ट्रपति हम लोगों ने पूरा कंप्लीट किया तो उससे रिलेटेड जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आए हैं वो भी मैं आप लोगों को सॉल्व कराते चलूँ, ऐसा मैं सोच रहा हूँ। तो अगर आप लोगों को उसकी ज़रूरत है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अगर आप लोगों को क्वेश्चन सॉल्व करना है, कर आप लोग चाहते हैं कि मैं उसका क्वेश्चन सॉल्व कराऊँ तो कमेंट सेक्शन में आप लोग कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। टेलीग्राम में भी कमेंट कर सकते हैं आप चैनल में ज्वाइन करके, ठीक। तो आज का वीडियो हम लोग स्टार्ट करते हैं। देखिए फिर संविधान संशोधन विधेयक भाग 20 के अनुच्छेद 368 के तहत संविधान संशोधन को बताया गया है कि संविधान में अगर संशोधन करना है तो हमको किस किस किन किन प्रक्रियाओं से गुजरना पड़ता है, कैसे संविधान में संशोधन होता है, इसे बताया गया है, ठीक है। अनुच्छेद 368 के तहत संविधान संशोधन किया जाता है। तो इसमें मैं बता रहा हूँ आपको, सबसे पहले संविधान संशोधन करने के लिए जो विधेयक रहता है, संविधान संशोधन विधेयक, ठीक है, मैंने क्या बताया था, विधेयक का मतलब एक मसौदा या एक प्रारूप होता है कि इनमें किन किन चीज़ों को शामिल करना है। तो किस टॉपिक पे संविधान संशोधन करना है वो उसके प्रारूप में शामिल होगा, तो वो विधेयक जो रहेगा वो कोई भी सदन में सब पहले लाया जा सकता है। सर्वप्रथम किसी भी सदन में चालू किया जा सकता है, पहले लोकसभा में भी चालू किया जा सकता है, पहले राज्यसभा में भी चालू किया जा सकता है, किसी भी सदन में उस विधेयक को चालू किया जा सकता है संविधान संशोधन करने के लिए, ठीक है। दूसरा चीज याद रखिए कि कोई भी मंत्री या गैर सरकारी सदस्य, मंत्री क्या होता है, सरकारी सदस्य, मंत्री अगर कोई विधेयक प्रस्तुत करे तो वो सरकारी विधेयक, गैर मंत्री कोई प्रस्तुत करे तो वो गैर सरकारी विधेयक। तो मंत्री भी प्रस्तुत कर सकता है और मंत्री के अतिरिक्त कोई भी सांसद भी प्रस्तुत कर सकता है। तो मंत्री भी प्रस्तुत कर सकता है, गैर सरकारी, सरकारी सदस्य द्वारा राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति आवश्यक नहीं है, ठीक है, इसको कोई भी प्रस्तुत कर सकता है। दूसरा एक चीज और याद रखिएगा कि इसमें राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति आवश्यक नहीं, जैसे धन विधेयक में पूर्व अनुमति आवश्यक होती है, इसमें कोई पूर्व पहले से अनुमति नहीं लेनी पड़ेगी राष्ट्रपति की, बिना अनुमति के कोई भी कोई भी सांसद जो है इसको प्रस्तुत कर सकता है।
ठीक, प्रत्येक सदन में विशेष बहुमत से पारित होना अनिवार्य है। अब देखिए, संविधान संशोधन विधेयक जो है वो दोनों सदनों में विशेष बहुमत, प्रत्येक सदन में, पहले लोकसभा में जैसे आया है तो लोकसभा के विशेष बहुमत क्या होता है, आधे से अधिक राज्यों, आधे से अधिक सदस्यों का समर्थन fifty percent plus one, fifty percent plus one तथा इसके अलावा उपस्थित तथा मतदान करने वालों का दो तिहाई बहुमत भी होना चाहिए। ठीक है, क्या बोल रहा हूं मैं, सदन में कुल सदस्य संख्या का 50% प्लस वन और उपस्थित तथा मतदान करने वालों का दो तिहाई बहुमत से पारित होना चाहिए, इसी को कहते हैं विशेष बहुमत, मैंने बताया था आपको पहले भी। तो दोनों सदन में पहले लोकसभा में लाया गया है तो लोकसभा में विशेष बहुमत से पारित होना चाहिए, फिर वो राज्यसभा में जाएगा और राज्यसभा में भी इसी तरीके से विशेष बहुमत से पारित होना इसका अनिवार्य है संविधान संशोधन का। एक चीज और याद रखिए कि इसमें संयुक्त बैठक का कोई प्रावधान नहीं है। संविधान संशोधन विधेयक और धन विधेयक, ये दो ऐसे विधेयक हैं जिसमें संयुक्त अधिवेशन नहीं हो सकता। इसके अलावा वित्त विधेयक एक और वित्त विधेयक दो, दोनों में भी संयुक्त अधिवेशन बुलाया जा सकता है, लेकिन इसमें संयुक्त अधिवेशन नहीं बुलाया जा सकता। संघीय ढांचे के विषय में परिवर्तन के लिए आधे से अधिक राज्यों के विधान विधानमंडल से पारित होना अनिवार्य है। देखिए, संघीय ढांचे में कौन-कौन से विषय आते हैं मैं आपको एक वीडियो में डिटेल में बताऊंगा कि संघीय ढांचे में कौन-कौन से विधेयक, ये देखिए यहीं पे संघीय ढांचे में किस किस किन किन टॉपिक्स में अगर संविधान संशोधन करना है तो उसे विशेष बहुमत की जरूरत पड़ेगी। किन किन टॉपिक्स में अगर संविधान संशोधन करना है तो विशेष बहुमत प्लस आधे से अधिक राज्यों का समर्थन, और किस विषय पे संविधान संशोधन करने के लिए साधारण बहुमत की जरूरत पड़ेगी, ये तीनों मैंने इसमें कवर किया है, मैं आपको बताऊंगा। तो संघीय ढांचे से परिवर्तन के लिए क्या करना है, आधे से अधिक राज्यों के विधानमंडल को पारित होना अनिवार्य है। क्यों? क्योंकि संघीय ढांचे का मतलब है उसमें राज्य का भी हित जुड़ा हुआ है, तो उससे क्या करना पड़ता है, आधे से अधिक राज्यों से भी परमिशन उसके लिए लेनी पड़ती है, इसलिए क्या करना पड़ता है, आधे राज्यों को भी इसमें शामिल किया गया है। ठीक है, अब जब ये दोनों सदनों से पारित होकर लोकसभा में भी पारित हो जाएगा, राज्यसभा में भी पारित हो जाएगा, तो विधेयक राष्ट्रपति के पास जाएगा और राष्ट्रपति को सहमति देना अनिवार्य है। संविधान संशोधन विधेयक के में संविधान संशोधन विधेयकों पर राष्ट्रपति अपने वीटो पावर्स का प्रयोग नहीं कर सकते, और वीटो पावर्स का प्रयोग नहीं कर सकते उसका मतलब सुरक्षित भी नहीं रख सकते, उसको पुनर्विचार के लिए भी नहीं भेज सकते, ठीक है, और जेबी वीटो शक्ति का प्रयोग करके अनिश्चित काल के लिए भी उसको सुरक्षित नहीं रख सकते, उसको पारित करना अनिवार्य है, सहमति देना अनिवार्य है, न रोक सकते न पुनर्विचार कर सकते, अर्थात वीटो शक्तियों का प्रयोग राष्ट्रपति संविधान संशोधन विधेयकों के मामले में नहीं कर सकते हैं, ये भी याद रखिएगा। अब देखिए कि किन किन विषयों में विशेष बहुमत की जरूरत पड़ती है, ठीक है, इन इन विषयों में संविधान संशोधन करना है तो उसके लिए विशेष बहुमत की जरूरत पड़ेगी। क्या मूल अधिकार से संबंधित 12 से 36 मूल अधिकार बताएं, जब मैं मूल अधिकार पढ़ाऊंगा तो बताऊंगा कौन कौन से मूल अधिकार है। जो फंडामेंटल राइट्स है मूल अधिकार, उनमें अगर संशोधन करना है तो विशेष बहुमत की जरूरत पड़ेगी। विशेष बहुमत का मतलब 50% प्लस वन और उपस्थित उपस्थित तथा मतदान करने वाले को दो तिहाई बहुमत की जरूरत पड़ेगी। दूसरा, राज्य की नीति के निदेशक तत्व, वो छत्तीस से लेके फिर आगे का जो आर्टिकल है इक्यावन बावन तक, वो नीति निदेशक तत्व है। वो जब मैं इसको पढ़ाऊंगा तो मैं बताऊंगा, अभी टॉपिक को याद रखिए, ठीक है, इसको नोट करके रखिएगा। मूल अधिकार से संबंधित samvidhansansodhan करना है तो राज्य के नीति निदेशक तत्वों से संबंधित samvidhansansodhan करना है तो, या फिर ये दोनों में जो शामिल नहीं है जो विषय, वे सभी उपबंध जो अन्य श्रेणी में शामिल नहीं है वो सभी विशेष बहुमत से पारित होंगे। उन विषयों में अगर samvidhansansodhan करना है तो विशेष बहुमत से उसे पारित करवाना पड़ेगा। अब आधे से विशेष बहुमत की जरूरत तो पड़ेगी ही, आधे से अधिक राज्यों का भी समर्थन लेना पड़ेगा। ऐसे कौन-कौन से विषय हैं? तो राष्ट्रपति की निर्वाचन प्रक्रिया, तो मैंने राष्ट्रपति का निर्वाचन प्रक्रिया पूरा हम लोगों ने कवर किया था, क्या क्या होता है। अनुपातिक प्रतिनिधित्व की एकल संक्रमणीय मत पद्धति से राष्ट्रपति का निर्वाचन होता है, तो वो पूरी निर्वाचन प्रक्रिया में अगर हमको कहीं चेंज करना है, संविधान उस, उसको संशोधन करना है, ठीक है, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, आधे से अधिक विशेष बहुमत तो करना ही पड़ेगा, आधे से अधिक राज्यों का समर्थन भी लेना पड़ेगा, ठीक है। और ये जो आधे से अधिक राज्यों को समर्थन लेने के लिए जब विधेयक को भेजा जाता है तो वो राज्य जो है, विधानमंडल जो है, वो साधारण बहुमत से पारित करके उसे पारित कर सकते हैं उस विधेयक को, और samvidhansansodhan पे अपनी सहमति प्रकट कर सकते हैं, ठीक है। वो विधानमंडल में जाएगा तो राज्य की जो विधानसभा है वो फिफ्टी साधारण बहुमत से ही पारित करके उसको पारित कर सकती है, ठीक है, फिफ्टी परसेंट प्लस वन बहुमत से। केंद्र व राज्य के बीच शक्ति का विभाजन, ठीक है, जो शक्तियों का विभाजन, कौन-कौन से शक्तियां केंद्र के पास होंगी, कौन-कौन सी शक्तियां राज्य के पास होंगी, इस विषय पे अगर samvidhansansodhan करना है तो क्या करना पड़ेगा, आधे से अधिक राज्यों का समर्थन लेना पड़ेगा। देखिए सब में इसमें ये जो टॉपिक्स हैं जिसमें राज्यों का समर्थन मांगा है उसमें राज्यों का हित शामिल है, राज्यों का इन्वॉल्वमेंट है उसमें। शक्तियों का विभाजन, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट, देखिए फिर हाई कोर्ट आ गया तो हाई कोर्ट से संबंधित किसी विषय पे चेंज करना है, कुछ samvidhansansodhan करना है, तो फिर क्या करना पड़ेगा, राज्यों का समर्थन लेना पड़ेगा। सातवीं अनुसूची के विषय, ये सातवीं अनुसूची में क्या-क्या शामिल है, ठीक है, ये मैं बताऊंगा सातवीं अनुसूची में कौन-कौन से विषय हैं, ठीक है। तो अभी याद रखिए सातवीं अनुसूची के विषय, ठीक है, अनुसूची है, ये अनुसूची लिखा हुआ है, ठीक। संसद के राज्य, संसद में राज्यों का प्रतिनिधित्व, मतलब वो राज्यसभा सदस्यों से संबंधित राज्यों के प्रतिनिधित्व, मतलब कौन है, राज्यसभा सांसद ही तो हैं, तो उनसे संबंधित कोई विषय में चेंज करना है तो समर्थन चाहिए। samvidhansansodhan, तो ये samvidhansansodhan की जो प्रक्रिया होती है उसमें संसद की जो शक्ति है उससे संबंधित कोई परिवर्तन करना है तो फिर भी उसके आधे से अधिक राज्यों का समर्थन लेना पड़ेगा, ठीक है। संविधान के संशोधन करने की प्रक्रिया में ही अगर चेंज करना है तो फिर ये, ये वाले प्रोसेस से चेंज होगा वो। साधारण बहुमत से किन किन विधेयकों को पारित किया, तो बहुत लंबा है ये, ये दोनों में नहीं आया, वो साधारण विधेयक बहुमत से पारित हो सकता है। नए राज्यों को प्रवेश, देखिए हमेशा याद रखिएगा कि नए राज्यों को प्रवेश कराना, देश में प्रवेश कराना नए राज्यों का, उनका गठन करना, नए राज्य का गठन करना, निर्माण करना, सीमा में परिवर्तन, नाम में परिवर्तन, ठीक है, जैसे कि छत्तीसगढ़ को मध्य प्रदेश से काट के बनाया गया है, तो इन सभी मामलों में साधारण बहुमत की जरूरत होती है, कोई विशेष बहुमत की जरूरत नहीं पड़ती, नहीं राज्यों से समर्थन लेना पड़ता है, साधारण बहुमत की जरूरत पड़ती है, ठीक।
राजभाषा, राजभाषा से संबंधित कोई डिसीजन लेना तो भी साधारण बहुमत। विधान परिषद का निर्माण करना है, विधान परिषद वाले राज्य कितने हैं, छह ठो राज्य विधान परिषद वाले हैं, तो उन विधायक किसी राज्य में विधान परिषद का निर्माण करना है या उसे कोई भी राज्य के विधान परिषद को समाप्त करना है तो क्या करिए, तो साधारण बहुमत से हो जाएगा। नागरिकता से संबंधित कोई फैसला लेना है तो दूसरी अनुसूची में जो जो विषय है उससे संबंधित कोई विषय तो उसको संशोधन करने के लिए जब मैं अनुसूची पढ़ाऊंगा तो बताऊंगा कि दूसरी अनुसूची में क्या है, सातवीं अनुसूची में क्या है, सब बताऊंगा, ठीक है। अभी इसको देखिए कि कौन कौन से टॉपिक शामिल हैं। संसदीय प्रक्रिया में कोई संबंधित कोई चीज़ों पर संविधान संशोधन करना है तो साधारण बहुमत से हो जाएगा। केंद्र शासित प्रदेश, ठीक है, नया बनाना है, मतलब बनाना है या उसमें संबंधित कोई चेंज करना है। पांचवी और छठवीं अनुसूची के विषय, सुप्रीम कोर्ट के कार्य में कोई वृद्धि करना है या फिर सुप्रीम कोर्ट के न्याय क्षेत्र में वृद्धि करना है, एक से अधिक राज्यों को एक सुप्रीम कोर्ट के दायरे के अंतर्गत लाना है, तो इन सब चीज़ों को में अगर संविधान संशोधन करना है तो साधारण बहुमत की ज़रूरत पड़ती है। ये हो गया आपका संविधान संशोधन का पूरा प्रक्रिया, ठीक है। इसको अच्छे से पढ़िएगा और किसी भी दशा में संविधान के मूल ढांचे से संबंधित विषय पर परिवर्तन नहीं किया जा सकता। केशवानंद भारती बनाम केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य विवाद में सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन है कि मूल ढांचे से संबंधित विषय में परिवर्तन जो है वो संविधान में संशोधन नहीं किया जा सकता, ठीक है। मूल ढांचे से संबंधित विषय कौन-कौन से हैं वो भी मैं बताऊंगा अलग से, ठीक है। उससे संबंधित विषय पे परिवर्तन करना संभव नहीं है, संविधान संशोधन करना, ठीक। sanyuktadhiveshan, sanyuktadhiveshan कब बुलाया जाता है? तीन कंडीशन पे sanyuktadhiveshan बुलाया जाता है। जब लोकसभा द्वारा पारित करके कोई विधेयक चला गया या राज्यसभा द्वारा पारित करके कोई विधेयक दूसरे सदन में गया तो वो तो अस्वीकार कर दिया दूसरा सदन उसको, नंबर एक। नंबर दो, दूसरा सदन असहमत हो। नंबर तीन, छह माह तक पारित नहीं किया है दूसरे सदन ने, उसको रोक कर रख दिया, छह माह तक कुछ डिसीजन ही नहीं दे रहा है, पारित ही नहीं किया है, तब क्या करेगा? तीन कंडीशन में, पहला, दूसरा, तीसरा, तीन कंडीशन में sanyuktadhiveshan बुलाया जाएगा। अब ये जो देखिए छह माह तक पारित नहीं किया है ना दूसरा सदन, तो ये छह माह का ड्यूरेशन होता है ना, उसमें लगातार चार दिन तक अगर स्थगन हुआ है, लगातार चार दिन तक अगर सत्र में स्थगन हुआ है, डिले हुआ है, छुट्टी रही है, या लगातार चार दिन तक सत्रावसान हुआ है, ठीक है, सत्रावसान तो नहीं बोल सकते, स्थगन या आ, कुछ और हुआ है, तो लगातार चार दिन तक सदन सत्र में नहीं बैठा है, ठीक है, तो उसको गिना नहीं जाएगा चार दिन से ज़्यादा को, उसको काट दिया जाएगा छः महीने में। इसको छोड़ के छः महीना काउंट होना चाहिए, छः महीने तक पारित नहीं किया है तब क्या होगा, sanyuktadhiveshan बुलाया जाएगा। कौन बुलाएगा? राष्ट्रपति बुलाएगा, ठीक, याद रखिए कौन बुलाएगा, राष्ट्रपति बुलाएगा। अध्यक्षता कौन करेगा, बुलाएगा कौन, राष्ट्रपति। अध्यक्षता कौन करेगा, लोकसभा अध्यक्ष करेगा। लोकसभा अध्यक्ष अगर किसी कारणों से अनुपस्थित है तो उपाध्यक्ष करेगा। अगर उपाध्यक्ष भी किसी कारणों से उपस्थित नहीं है तो राज्यसभा का उपसभापति करेगा, वो भी उपस्थित नहीं है तो जो, जो sanyuktadhiveshan बुलाया जाएगा उस sanyuktadhiveshan में उपस्थित सदस्यों द्वारा, उपस्थित सदस्यों द्वारा एक अध्यक्ष का चुनाव कर लिया जाएगा और उसके बाद चुन लिया जाएगा एक अध्यक्ष जितने लोग उपस्थित है उसमें से, और वो संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता करेगा। किसी भी स्थिति में राज्यसभा का सभापति संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता नहीं करेगा, क्योंकि दोनों में से किसी भी सदन का सदस्य नहीं होता है। राज्यसभा का सभापति कौन होता है? उपराष्ट्रपति। वो दोनों में से किसी भी सदन का सदस्य नहीं होता, इसलिए वो क्या है, संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता नहीं कर सकता। इस सीक्वेंस को याद रखिएगा, पूछता है इसको कि लोकसभा अध्यक्ष अनुपस्थित है तो कौन करेगा, उसके बाद उपाध्यक्ष भी अनुपस्थित है कौन करेगा, ये सब पूछता है, इसको याद रखिएगा। संयुक्त अधिवेशन साधारण विधेयक और वित्त विधेयक के संबंध में बुलाया जा सकता है और धन विधेयक और संविधान संशोधन विधेयक के केस में नहीं बुलाया जा सकता। ये पहले ही बता दिया मैंने। धन विधेयक में संयुक्त अधिवेशन नहीं बुलाया जा सकता क्योंकि राज्यसभा के पास पावर ही नहीं होता है। और संविधान संशोधन विधेयकों पर भी क्या है, संयुक्त अधिवेशन बुलाना मतलब बुलाया नहीं जा सकता। इसके अलावा साधारण विधेयकों पर बुलाया जा सकता है और वित्त विधेयक पर बुलाया जा सकता है। वित्त विधेयक एक और दो दोनों पर बुलाया जा सकता है। कोरम या गणपूर्ति संयुक्त अधिवेशन को चालू करने के लिए कितने सदस्य चाहिए? तो दोनों सदनों की कुल संख्या के, भाई दोनों सदन बैठेंगे ना, तो 545, ठीक है, और उसके बाद फिर वो 250, दोनों को जोड़ देंगे और उसका एक बटा दस भाग, एक बटा दस भाग जरूरी है, ठीक है, दोनों सदन की कुल सदस्य संख्या के दस, एक बटा दस भाग उसमें जरूरी है। कार्यवाही लोकसभा की प्रक्रिया के नियम के अनुसार जो, जो प्रोसेस जो अपनाया जाएगा, ठीक है, कि पहले क्या करना है या किन किन चीज़ों से, किन किन प्रक्रियाओं से गुजरना है, वो लोकसभा का जो कार्यवाही अपनाई जाती है वो राज्यसभा में नहीं, ठीक है, लोकसभा की, लोकसभा की प्रक्रिया के नियम के अनुसार चलेगा जो संयुक्त अधिवेशन बैठेगा वो, ठीक। अब मतदान कैसे निर्णय लिया जाएगा, ये दोनों से तो निर्णय नहीं लिया जा सका, दोनों सदन तो निर्णय नहीं ले सके। अब संयुक्त अधिवेशन जब बैठा तो साधारण बहुमत से उसका निर्णय लिया जा सकेगा। कोई भी विषय पे अगर कुछ भी करना है, संविधान संशोधन करना है या फिर कोई विधेयक को पारित करना है, तो साधारण बहुमत मतलब कितने, जित फिफ्टी परसेंट प्लस वन, साधारण बहुमत क्या होता है, फिफ्टी परसेंट प्लस वन, सदन की संख्या के फिफ्टी परसेंट प्लस वन लोग पारित कर दिए तो साधारण बहुमत से वो पारित हो जाएगा। अब इसमें लोकसभा की शक्ति अधिक होती है, क्यों? फिफ्टी परसेंट प्लस वन साधारण बहुमत से पारित हो जाएगा कोई भी विधेयक, तो लोकसभा में तो ज़्यादा सदस्य है ना, राज्यसभा में तो लोकसभा के आधे सदस्य हैं लगभग, ठीक है, तो लोकसभा की शक्ति इसमें ज़्यादा होती है, इसीलिए राज्यसभा के सदस्य जो कोई सदन में पारित नहीं होता है तो राज्यसभा के, राज्यसभा के सदस्य लोग नहीं चाहते कि संयुक्त अधिवेशन बैठे, क्योंकि उनका पावर कम हो जाता है वहाँ पे। लोकसभा का पावर ज़्यादा रहता है क्योंकि लोकसभा के सदस्य ज़्यादा है और फिफ्टी परसेंट प्लस वन बहुमत से पारित होना है कोई भी, तो लोकसभा की शक्ति संयुक्त अधिवेशन में अधिक होती है, ठीक। ये होता है पूरा प्रोसेस संयुक्त अधिवेशन का। अभी तक केवल तीन बार ही बुलाया जा सका है। संयुक्त अधिवेशन में तीन बार विधेयक पारित किए गए हैं। एक है दहेज प्रतिषेध विधेयक 1960 में बुलाया गया था ये, बैंक सेवा आयोग विधेयक एक 1977 में पारित हुआ था, और आतंकवाद निवारण विधेयक 2002 में पारित हुआ था। ये तीन विधेयक तीन बार बुलाया गया है और तीन विधेयक जो है वो संयुक्त अधिवेशन में पारित हुए हैं, ठीक। तो ये होता है आपका पूरा संयुक्त अधिवेशन का प्रोसेस। इसको अच्छे से याद रखिएगा कि बुलाता कौन है और अध्यक्षता कौन करता है, ठीक है। उसके अलावा कार्यवाही किसके नियम के अनुसार की जाती है, कैसे मतदान होता है, कैसे पारित होता है, ये सब चीज़ें पूछता है, ठीक। तो ये हो गया आपका संविधान संशोधन और ये संयुक्त अधिवेशन वाला हिस्सा। अपन नेक्स्ट वीडियो में जब आएंगे तो संयुक्त संसद की समितियां वगैरह जो आगे का जो पोर्शन है वो देखेंगे। जैसे संसद वाला जो हिस्सा है वो बहुत बड़ा है, ठीक है। तो धीरे धीरे अपन एक एक चीज़ को लेके चलते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, सभी यहाँ से क्वेश्चन आता ही है और यहीं से आता है मैक्सिमम क्वेश्चन, संसद वाले पार्लियामेंट वाले हिस्से से मैंने पहले भी बताया था आपको, ठीक है। तो आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो आई होप आप सबको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।